ओम शांति। आज 30 जनवरी 2023 है और प्यारे बाबा के आज साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम ईश्वरीय संतान हो, तुम्हारा ये अमूल्य जीवन है, तुम्हारा ईश्वरीय कुल बहुत ही श्रेष्ठ है, स्वयं भगवान ने तुम्हें अडॉप्ट किया है, इसी नशे में रहो।
दो बातें, तुम्हारा ईश्वरीय कुल श्रेष्ठ है और भगवान ने तुमको अडॉप्ट किया है, तो दोनों बातों का नशा तो ज़बरदस्त है।
प्रश्न है, शरीर का भान टूट जाए उसके लिए किस अभ्यास की आवश्यकता है? चलते फिरते अभ्यास करो कि इस शरीर में हम थोड़े टाइम के लिए निमित्त मात्र हैं। जैसे बाप थोड़े समय के लिए शरीर में आए हैं, ऐसे हम आत्मा ने भी श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बनाने के लिए ये शरीर धारण किया। श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बनाने के लिए ये शरीर धारण किया है।
और ये जो बाबा ने कहा कि हम इसमें थोड़ी देर के लिए आए हैं, हम वहाँ के रहने वाले हैं, यहाँ थोड़ी देर के लिए आए, ये स्मृति रखनी है।
बाप और वर्षा याद रहे तो शरीर का भान टूट जाएगा। इसको ही कहा जाता है सेकंड में जीवन मुक्ति। और दूसरा बाबा ने कहा, दूसरा अभ्यास, अमृत वेले उठ, बाप से मीठी मीठी बातें करो तो शरीर का भान खत्म हो जाएगा। इसको स्पष्ट करें कि सवेरे उठ के बाबा से मीठी मीठी बातें करने से शरीर का भान खत्म होता जाएगा।
क्योंकि जब सवेरे का टाइम है वो एक तरीके से सारे दिन का बीज है। उस समय जब आप याद करते हैं बाबा को, वो निराकार है, तो निराकारी है, देही अभिमानी है, हम आत्माओं को विदेही बनाने वाले हैं, अव्यक्त मूर्त हैं। जब उनकी स्मृति हमारे मन में बसेगी तो सारा दिन देह अभिमान फिर नहीं रहेगा ना, वो पावरफुल याद बनी रहेगी।
गीत है ओम नमो शिवाय। भगवान होता ही है एक, जो बाप भी है, बच्चों को समझाया गया है। आत्मा का रूप कोई इतना बड़ा लिंग नहीं है। आत्मा तो बहुत छोटी स्टार मिसल भ्रुकुटी के बीच में है। कोई इतना बड़ा ज्योतिर्लिंगम नहीं है जैसे मंदिरों में रखा हुआ है, नहीं। जैसे आत्मा वैसे परमात्मा बाप है। आत्मा का रूप मनुष्य जैसा नहीं है। आत्मा तो मनुष्य तन का आधार लेने वाली है।
आत्मा ही सब कुछ करती है, संस्कार सब आत्मा में है, आत्मा स्टार है। फिर बाबा ने कहा कि तुम इन बातों को अच्छी रीति, तुम्हें तो इन बातों को अच्छी रीति समझना है। मंदिरों में लिंग रखा हुआ है, इसलिए समझाने के लिए हम भी शिवलिंग दिखाते हैं,
क्योंकि वो परमात्मा को, परमात्मा शिव को उस रूप से जानते हैं ना, तो जिस रूप से जानते हैं उस रूप का हमको बताना पड़ेगा, एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा।
तुम बच्चों को अब स्मृति आई है कि हम सब आत्माएं परम धाम में रहने वाली हैं, इस कर्म क्षेत्र पर पाठ बजाने आई हैं, इस बेहद के ड्रामा को रिपीट होना है। बाप है बेहद का मालिक, उस बाप की अपरंपार महिमा है, ऐसी महिमा और कोई की नहीं है। वो मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, सबका फादर है। बाप कहते हैं मैं पराई रावण की दुनिया में आता हूँ। एक तरफ है आसुरी गुणों वाली संप्रदाय और दूसरी तरफ है दैवी गुणों वाली संप्रदाय। इनको कंसपुरी भी कहते हैं।
हाँ,
बाबा ने कहा कि अब बाप आए हैं देवता बनाने और सबको वापस ले जाने, और कोई की ताकत नहीं है। बाप ही बैठ बच्चों को शिक्षा दे, दैवी गुण धारण कराते हैं। ये बाप की ही फ़र्ज़ अदाई है। बाप कहते हैं जब सभी तमो प्रधान हो जाते हैं, मुझे भूल जाते हैं, न सिर्फ भूल जाते हैं परंतु मुझे पत्थर ठिक्कर में ठोक देते हैं, इतनी ग्लानि कर देते हैं, तब तो मैं आता हूँ।
हम्म।
मेरे जैसी ग्लानि किसकी नहीं करते, तब तो मैं आकर तुम्हारा लिबरेटर बनता हूँ। सबको मच्छरों सदृश ले जाऊंगा।
देखिए, बाबा सारी जनता को लेके जाएगा, सारी लोगों को लेके जाएगा, लेकिन हमारी चॉइस है क्या हम मच्छरों सदृश जाना चाहते हैं या हम स्पेशल बन के जाना चाहते हैं।
बाप समझाते हैं तुमने कितने जन्म लिए और कैसे वर्णों में आए, ये चक्र चलता रहता है। अभी तुम हो ईश्वरीय संप्रदाय, ये तुम्हारा अमूल्य जीवन है, जबकि तुम ईश्वरीय संतान बने हो। ब्रह्मा द्वारा बाप आकर अडॉप्ट करते हैं। बाप है स्वर्ग का रचयिता, तो खुद ही आकर स्वर्ग का मालिक भी बनाते हैं।
हम्म।
अब सारे विश्व में शांति स्थापन करना ये बाप का ही काम है। बाप कहते हैं मेरा पाठ है, मैं तुमको फिर से राजयोग सिखलाता हूँ जिससे तुम एवर हेल्दी बनेंगे।
फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि तुम चाहो न चाहो ले ज़रूर जाना है।
हम्म।
पहले आदि सनातन देवी देवता राज्य चला, फिर आसुरी राज्य चला। दैवी राज के बाद पवित्रता तो चली गई, फिर सिंगल ताज हो गया। अब तो प्रजा का प्रजा पर राज्य है, फिर दैवी राज्य की स्थापना हो रही है। बाबा ने हम बच्चों को कहा कि चाहे सारा दिन गंगा में जाकर बैठ जाएं तो भी तमो प्रधान तो सबको बनना ही है। बाप कहते हैं बच्चे पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया का 21 जन्म के लिए मालिक बनेंगे, और कोई सत्संग नहीं जहां इतनी प्राप्ति हो। बाप ही आकर राजयोग सिखलाते हैं तो कितना श्रीमत पर चलना चाहिए, पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। बाप श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ मत देते हैं, श्रीमत से भारत को स्वर्ग बनाना है।
देखिए बाबा हमारे खातिर आया और वो आकर के हमें पढ़ाते हैं, तो हम बच्चों का ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उसको अच्छी तरह से पढ़ें। बाबा तो हमारे लिए आया ना।
फिर बाबा ने कहा कि अब हम ईश्वरीय संतान बने हैं, फिर दैवी संतान, फिर क्षत्रिय संतान बनेंगे। बाबा हमको विश्व का मालिक बनाते हैं। बाबा की बैठ महिमा करो, बाबा आपने तो कमाल की है, कल्प कल्प आकर हमको पढ़ाते हो। बाबा आपका ज्ञान बड़ा वंडरफुल है, स्वर्ग कितना वंडरफुल है। वो है जिस्मानी वंडर्स, ये है रूहानी बाप का स्थापन किया हुआ वंडर।
हम्म।
फिर बाबा ने
बाबा ने स्वर्ग को कहा है वंडर ऑफ द वर्ल्ड.
फिर बाबा ने कहा कि ये बाप अपनी अवस्था को जमाने के लिए भिन्न भिन्न युक्तियां बताते हैं। रात को जागो, बाप को याद करो तो अंतमति सो गति हो जाएगी। अगर पूरा पुरुषार्थ होगा तो याद ठहरेगी, पास विद ऑनर हो जाना है। आठ को ही स्कॉलरशिप मिलती है। देखो सारे दिन में किसको दुख तो नहीं दिया। बाप कहते हैं सबको सुख देने, बाप है सबको सुख देने वाला, बच्चों को भी ऐसा बनना है।
जय फॉलो फादर, <coughs> जैसा पिता वैसे बच्चे। तो जब बाबा सुखदाता है तो उनके बच्चे भी सबको सुख देने वाले ही होने चाहिए।
बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया, निमित्त और नम्रचित्त की विशेषता द्वारा सेवा में फास्ट और फर्स्ट नंबर लेने वाले सफलता मूर्त भव। सेवा में आगे बढ़ते हुए यदि निमित्त और नम्रचित्त की विशेषता स्मृति में रहती है तो सफलता स्वरूप बन जाएंगे।
जैसे सेवाओं की भाग दौड़ में होशियार हो, ऐसे इन दो विशेषताओं में भी होशियार बनो। इससे सेवा में फास्ट और फर्स्ट हो जाएंगे। ब्राह्मण जीवन की मर्यादाओं की लकीर के अंदर रहकर स्वयं को रूहानी सेवाधारी समझकर सेवा करो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे, मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और स्लोगन है, जो बुद्धि द्वारा ज्ञान सदा ज्ञान रत्नों को धारण करते हैं वही सच्चे होली हंस हैं।
ज्ञान रत्नों को धारण करने वाले।
तो ये थे बाबा के आज के मधुर महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो उसे एसएमएस करें या व्हाट्सएप मैसेज करें double eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके इन प्रश्नों का उत्तर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में लेने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।